बिरयानी खाना किसे पसंद नहीं होता, पर घर पर बिरयानी बनाने के लिए जो टाइम लग जाता है उतना टाइम किसी के पास नहीं होता। तो आज हम बनाएंगे वन पॉट वेज बिरयानी, जो एक पॉट में सब कुछ डाल दे, फटाफट से बन के रेडी हो जाएगा आपकी बिरयानी। पर वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा और आपके अपने चैनल salt and turmeric को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। हेलो दोस्तों, salt and turmeric चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं वन पॉट वेज बिरयानी। देखिए, मिक्सी जार में मैंने धनिए का पत्ता, पुदीने का पत्ता और कुछ हरी मिर्च डाल लिया है और इसमें मैं थोड़ा बहुत अदरक भी डाल दूँगी। और हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिए और थोड़ा पानी डाल के इसको मैं बिल्कुल महीन सा एक पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए, हमारी ग्रीन पेस्ट बिल्कुल रेडी हो गई है। दूसरा मसाला हम बनाएंगे। ये देखिए, मैंने दही ले लिया है और दही में मैं धनिए का पाउडर, जीरा का पाउडर और यहाँ पे आ गया हमारा लाल मिर्च का पाउडर। फिर देखिए ये हल्दी का पाउडर, हल्दी बहुत ही ज़्यादा कम डालना है, नहीं तो इसका जो ग्रीन कलर वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह से मसाला तैयार। इसको ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी चलिए शुरू करते हैं कुकिंग। मैंने कुकर ले लिया है, ये recipe कुकर में हम बनाएंगे आज। और तेल डाल लिया है, तेल में मैंने थोड़ा बहुत नमक डाल दिया है। उसके बाद मैं पनीर को फ्राई कर लूँगी। आप अगर पनीर नहीं खाते हैं तो आप टोफू यूज़ कर सकते हैं, मशरूम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, थोड़ा-थोड़ा फ्राई करेंगे, थोड़ा गोल्डन हो जाएगा, हम उसको निकाल लेंगे। और जी हाँ, इसको पानी में डालना है, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाता है। अभी उसी तेल में मैं यहाँ पे तेज पत्ता, लाल मिर्च, ये देखिए जावित्री, ये है दालचीनी, ये है लौंग और यहाँ मैंने शाही जीरा यूज़ किया है। आप बिरयानी बना रहे हैं इसलिए शाही जीरा ही यूज़ करें। और फिर मैंने चक्री फूल डाला है और ये ब्लैक पेपर साबुत डाल दिया है और इसको हम थोड़ा बहुत फ्राई कर लेंगे ताकि तेल में इसका अरोमा चला जाए। अभी देखिए, मैंने ये सब वेजिटेबल्स डाला है बिरयानी में। आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद है आप डाल सकते हैं या जो भी अवेलेबल है आपके पास। आप इसमें कुंदरू या टिंडोरा भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, उसमें भी बहुत टेस्टी होता है। और आप आलू भी डाल सकते हैं। और देखिए, मैंने यहाँ पे कैबेज भी डाल दिया है।
आप अगर प्याज लहसुन खाते हैं तो प्लीज़ इसमें डाल दीजिएगा। लहसुन बहुत ज़्यादा न डालिए, दो पीसेस काफ़ी होंगे। अब देखिए कुछ देर फ्राई करने के बाद मैंने ग्रीन पेस्ट डाल दिया है और जो दही के साथ मसाला तैयार करके रखा था वो भी डाल दिया है। हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे हाई मीडियम फ्लेम में और इसको हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये तेल सेपरेट आउट ना कर दे। देखिए ये सेपरेट आउट करना शुरू कर दिया है। इसमें मैंने पीसा हुआ चीनी डाला है, मेरे पास था इसीलिए आप नॉर्मल चीनी भी डाल सकते हैं, गुड़ भी डाल सकते हैं। और फिर मैं यहाँ पे नमक डाल दूँगी। नमक तो आप जानते हैं आपके टेस्ट के हिसाब से डालिए। मैंने यहाँ पे काजू डाला है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, पर काजू से एक शाही फीलिंग आ जाता है। अब देखिए सारा फ्राई हो गया है ऑलमोस्ट, तभी मैं इसमें बिरयानी मसाला डालूँगी। अगर आप ख़रीद के बिरयानी मसाला डालना चाहेंगे तो आप अगर प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो एवरेस्ट का मसाला यूज़ कीजिए, उसमें प्याज लहसुन बिल्कुल नहीं होता। इसके बाद मैं यहाँ पे हींग डाल दी और इसको और एक बार हम फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी देखिए ये बासमती बिरयानी राइस मैंने लिया था और इसको धो के मैंने रख दिया था आधा घंटे पहले, ताकि इसको हाथ से प्रेस करेंगे तो ये टूट जाए, उस तरह से हो जाना चाहिए। इसमें पानी भर के बिल्कुल ना रखें। और इसको मैं अभी सब्जियों के साथ अच्छे से फ्राई कर लूँगी और it will take around five minutes, ठीक है। तब तक हमें इसको फ्राई करना है, अच्छे से फ्राई करना है, थोड़ा सा ऐसे हिला के छोड़ नहीं देना है, अच्छे से फ्राई करना है तो इसका टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो जाता है। अभी हम इसमें पानी डाल देंगे। हमने तीन कप, इसी कप का तीन कप चावल लिया था, तो मैं यहाँ पे फाइव एंड हाफ कप पानी डालूँगी। यूजुअली डबल दिया जाता है, लेकिन ये बासमती राइस बिरयानी राइस है और मैं कुकर में बना रही हूँ, तो इसमें मैं हाफ़ कप कम डालूँगी। और अभी मैं इसमें पनीर वगैरह सब कुछ डाल दूँगी जो भी हमें चाहिए। एक चम्मच या दो चम्मच आप इसमें घी डालिए और कुछ कच्ची हरी मिर्च डाल देंगे। और अभी इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद ये देखिए, ये है अजीनोमोटो। ये ऑप्शनल है, लेकिन आपको बाज़ार का टेस्ट लाने के लिए आपको थोड़ा बहुत अजीनोमोटो डालना पड़ेगा, पर ये ऑप्शनल है, ये आपकी मर्ज़ी, आप यूज़ करेंगे या नहीं करेंगे। और मैंने आधा नींबू भी डाल दिया है। अगर आपके टमाटर में खटा खट्टाई नहीं है तो आप नींबू डालिएगा। मेरे यहाँ पे मेरे ये ये जो टमाटर है ये बिल्कुल भी खट्टे नहीं थे, इसीलिए मैंने थोड़ा बहुत नींबू डाला है। तो मैंने इसमें दो सीटी लगाया है, एक हाई फ्लेम में लगाया, उसके बाद थोड़ा कम करने के बाद और एक लगाया है। अभी देखिए ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, ये देखिए। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा बहुत हाफ खोल के रखेंगे और उसके बाद इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। अब देखिए ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं, थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ दीजिए, अराउंड ट्वेंटी मिनट्स और सो। तो हमारी बिरयानी बिल्कुल रेडी हो गई है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बने हैं। आप इसको बना के एक बार खा के देखिए, आप अपने घर पे बनाइए तो बच्चे बड़े सब कोई मांग मांग के खाएंगे, बहुत अच्छे बने हैं। और ऐसा नहीं है कि एक ही पॉट में सब कुछ डाल के बनाया है तो बिल्कुल खिचड़ी पक जाएगा, नहीं, ऐसी बात नहीं है। तो आप भी बनाइए और खाइए और अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए, आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो मिलते हैं और एक न्यू recipe के साथ। Thank you for watching.